पूरा देखूंगा मैच मैच कोई देखेंगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और दोस्तो इंडिया तो जीतेगी और आपको क्या लगता है कौन सा खिलाडी जो है आज बहुत ही बड़िया परफॉमेंस करेगा मुझे तो उम्मीद है कि आज सूरे कुमार यादव बहुत बड़िया परफॉमेंस करेंगे मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा तो दोस्तो आज के इस वीडियो के नरम बात करेंगे जो DCA सिस्टम का IPO है वो 31 अक्टूबर को ओपन होने वाला है उसका आज की दारिक में लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम कितना चल रहा है तो उसके बारे में हम जानेंगे और दोस्तो DCA सिस्टम का जो IPO है उसके रिव्यू का वीडियो मैं अलदाल चुका हूँ पिछला वीडियो ही मैंने डाला था उमेरे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं इस IPO में अपलाए करना है या नहीं करना है तो सारी डीटेल्स उसके अंदर मैंने कवर कर दी है और उसके लावा दोस्तो जो अपकमिंग IPO जाने वाले हैं उनकी डेट्स वगिरा क्या हो सकती है SME IPO जाने वाले हैं उनके बारे में भी इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे टेलेगरम चैनल को जोईन कर ले टेलेगरम पर क्या हैगी आपको वीडियो के नोटिफिकेशन आदवान मिल जाते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जायगी और दोस्तो अपने IPO के अलोटमेंट की चांसे बटाना चातना चाहते हैं तो बिल्कुल फ्री में demonstrates को भुलवानी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी तो दोस्तो आज की तारिक माईए DCA system के grey market के premium की बात करें latest grey market का premium जो चल रहा है 40 रुपए per share अभी देखें दोस्तों market जो है बंद है पर इसकी demand जो है 40 रुपए per share बता रहा है 40 रुपए per share इसका grey market का premium है 72 shares का ये lot है 40 रुपए बहुत तर करते हैं 2880, 2880 रुपए हमें एक lot पर आज की तारिक में फैदा बता रहा है अगर percentage wise देखें तो करीप-करी 20% के आसपास इसका grey market का premium है आज की तारिक में पर मुझे उमीद है अभी market जो है close है पर मुझे उमीद है कि इसका grey market का premium और ज़्यादा बढ़ सकता है 40-50% जैसा listing is मुझे उमीद है कि इतना listing is बिल सकता है और बाकी देखें दोस्तो grey market के premium पर मैं आपको daily update देता रहता हूँ तो आप हमसे जुड़े रही है आपको daily update मिलता रहेगा और दोस्तो upcoming IPOs के बारे में बात करें तो 5 star का IPO, uniparts का IPO यह देना IPO भी जल्दी आने वाले है मतलब इनकी date जो है जल्दी ही अनुस होने वाली है और एक CMR green का IPO है उसकी भी date हमें जल्दी ही देखने को मिल जाएगी फिर दोस्तो SME IPOs के अगर बात करें तो SME IPOs भी 6-7 SME IPOs जो है open होने जा रहे है जिसके अंदर पहला IPO है integrated personal, vital chemtech, right zone, depths advertising और technofog polymers तो यह सभी SME IPOs जो है open होने जा रहे है मतलब next यह IPOs open होंगे और दोस्तों अभी दिवाली की छुटियां चल रही है और उसके लबा कल जो है मूरत trading भी होगी तो उसके उपर भी मेरा वीडियो आपको मिल जाएगा की कौन से stock जो है मूरत trading भलेने है और मूरत trading होता क्या है तो नेक्स वीडियो के अंदर आपको पता चल जाएगा तब तक के लिए दोस्तों आप हमारे channel से जोड़े है वीडियो कर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जोरूर करें और दोस्तों जानल को सब्सक्राइब कर लें और उसके लाबा मुझे ये कमेंट करके जोरूर बताएगा कि आप सभी में से इंडिया पाकिस्तान का मैच कौन कौन देख रहे है तो दोस्तों टेलेग्राम इंस्टाग्राम सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो के अंदर